भाई साब कितने ज्यादा टेंप्टिंग लग रहा है ये सभी का सभी स्नेक्स में वाट्स आप अबरीवाइन वेलकम बैक टू दे चैनल आए होप आप सबी ठीक होंगे सो आज है संडे और आज हम जा रहे हैं ब्रेकफास्ट करने संडे स्पेशल सो चलिए व्लोग को स्टार्ट करते हैं सो गाइज वैसे तो हम लोग आए हैं बी का नेर में अब आप सोच रहे होगे भाई तू फिर बी का नेर में आ गया है और गाईज मैंने अपनी सीट भी ले ली है अब बस वेट है गाईज सारा स्नैक्स मेन्यों आने का वैस फाइनलरी दा वेट इस ओवर और हमारे सामने हैं यह पूरा स्नैक्स मैन्यों और गाईज जादा आइटम्स नहीं है लेकिन कोई बात नहीं ये जो भी 6 के 6 आइटम ते मैंने 6 के 6 आइटम ले लिए वहाँ से सबसे पहले मैं आपको इन सब का नाम बता देता हूँ तो ये तो भाई हमारा नॉर्मल है समोसा फिर आती है हमारी गाईज ये प्यास कचोड़ी जिसके साथ मिली है मेरे को दो चटनिया मतलब की एक हमारी हरी चटनी और एक हमारी सॉंट उसके बाद आता है गाईज ये कुल्चो और गाईज सीरिसली इस कुल्चे में जो स्टफिंग है न अरे यार बहार भी निकल गई तो ये स्टफिंग गाईज इसमें पनीर भर भर के डाल लगा है हैं बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है अगाईज ये चीज फुट लॉंग कैसा रहेगा ओ माई गॉड गाईज ये चीज फुट लॉंग बहुत ज़्यादा टेस्टी है मतलब यार इसमें से एक पनीरी टिकका जैसा फ्लेवर भी आ इसमें पनीर है खाईज रहाए जोंगता कि सchlag किसे पनीर है च जाई आखा है ये जो चीजagituestas नहीं है चीज की निचे ज层 स्टफिंग निलग है उसमें पनीर डाल लगаств QS और इन सब की भाई ये बहुत ज्यादा डिश्ट यह है यह बहुत ज़्यादा टीस्टी है मतलब मेरे साफ से तो यह भाई मस्ट है कि आप एक बार अगर विकनेर में हो तो इसे जरूर ट्राइ करना यह बहुत ज़्यादा गजब चीज़ है अब गाईज ट्राइकर के देखते हैं यह हमारा पनीर कुल्चा और यह कैसा रहेगा भाई देखते हैं अधिन पनीर की स्टफिंग बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीका से डाल रहे है मतलब यार जब पनीर और साथ में जो इन लोगों ने मिक्षर बना रखा है या बहुत ज्यादा बढ़िया लग रहा है बहुत ही ज्यादा बढ़िया जो यह फिलिंग है वो बहुत टेस्टी है गाइस आप देख सकते हो फिलिंग कितनी ज्यादा बढ़िया लग रही है प्याज है शिमला मिडश है टमाटर है एंड हमारा पनीर है और गाई सीरिशली में भर भर के ने पनी डाला हूए है पनीर ही पनीर है और पनीर तो आप जान देखो गाईस मुझे कितना ज़्यादा पसंद है सो गाईज अब ट्राइए करके देखते हैं यह आलू बोंडा कैसा रहेगा जो कि भाई बोंडा बोंडा हो रहा है और गाईज मतलब इसके अंदर यार बहुत ज़्यादा मीठा फ्लेवर आ रहा है क्यों क्योंकि इसमें है किश्मिश और गाईज आप खुद सोचो ब्रेट पकोड़ा हो गया समूस हो गया इनमें किश्मिश कोई अच्छी तोड़ी लगती है मैं आपको दिखाता हूँ इसक स्नैक्स का और इसमें क्या मीठा मीठा खाऊ तो गाईज मुझे यह पसंद नहीं आया सच बता रहूं मैं आपको और अब हम आगे चलते हैं कुछ और ट्राइक करने अब ट्राइक करके देखेंगे गाईज इनकी प्यास कचोडी जो की यार मतलब बढ़ी आसी लग रही है और खुश्बू आ रही है इसमें से गाईज और गरम है अब देखते हैं गाईज इसके अंदर प्यास ही प्यास है क्योंकि देखो नाम तो लिखा हुआ है प्यास काईज मैं आपको बताता हूं मेरी एक्सपेक्टेशन तो देखो कम थी कि अच्छी लगेगी लेकिन गाईज सीरिसली यह बहुत ज़्यादा टेस्टी है यह प्यास कचोडी मेरे को लग रहा था कि प्यास की बस फिलिंग होगी तब ही नाम रखा है प्यास कचोडी लेकिन गाईज इसके साथ में जो आलू का साथ में मिक्षर बनाये हुआ है बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है तो गाईज अब देखते हैं फिलिंग कैसी रहेगी इस प्यास कचोडी की अंदर से भी कैसी होगी और गाईज आप देख सकते हो काफी बढ़िया फिलिंग है स किंदर प्यास के साथ आलू की भी स्टफिंग है साथ में अब गाईज यह जो कुल्चा था इसे फिनिश कर लेते हैं और मैं एक और बात आपको बताता हूं कि यह जो कुल्चा है ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है विल्कुल भी सॉफ नहीं रहा ह अब यह टाइट टाइट फील हो रहा था तो मैंने सोचा यार पहले से खाके फिनिश कर लेते हैं फिर आगे चलते हैं अब गाईस फाइनली वो मुमेंट आ चुका है कि हम लोगों को माई फेवरेट पनीर की डेश मतलब कि अब की बार पनीर पकोड़ा टेस्ट करेंगे औ पनीर पकोड़ा ओ भाई सहाब आप खुद देखो मतलब पूरा का पूरा पनीर का पीस है इसके अंदर मतलब आप यह नहीं समझ सकते हो कि छोटा बहुत पीस हो पर पूरा का पूरा पनीर का ही बेस है और गाईस यह सीरेसली बहुत जादा टेस्टी है मतलब यार मुझे ओर यह जो हमारा फुटलॉंग था फुटलॉंग के बाद यह सीरेसली जो मुझे पसंदर आ रही है और गाईस एक चीज और इसके अंदर फिलिंग भी है मसाले की मतलब यार पनीर के ओपर जो मसाला डालती है नहीं लोगки भीस् और यह इसकी तिस्टी है मतलब यह पनीर पकोड़ा भाई साथ बेस्ट एक दम तो गाई हमारा लास्ट आइटम आता है जो है हमारा समोसा अब चेक करते हैं कि यह समोसा कैसा रहेगा और वैसे काफी जादा गरम और गरम गरम निकल के समोसे आये थे मैंने पांच मिनट वेट भी करना पड़ा था क्योंकि समोसे बन र समोसे अब क्या ही अच्छे लगेंगे यार मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं है यार मेरे को यह बिल्कुल भी पसंद नहीं है समोसे क्योंकि यार किश्मिश क्यों डालते हो यार मतलब किश्मिश की वरे से कितनी मीठी मीठी हो गई है मतलब जो आलो की बिटी हो पूरी क पूरी मीठी हो रखे है किश्मिश किश्मिश डाल रखे हैं तीन से चार दो गई मैंने किश्मिश निगा लिए हैं तो गाइज यही सब मैंने करा है टेस्ट और सबसे बढ़िया मुझे लगा चीज फूट लॉंग फिर हमारा हो गया पनीर पकोड़ा फिर उसके बाद हो गए प्यास कचोड़ी कुल्चा उसके बाद यह बाकी का जो इटम बचा है समोसा एंड अलू बोंड़ा इतना भी पसंद नहीं आए मुझे समोसा और अलू बोंड़ा पसंद नहीं आए तो गाइस